हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo के UGC NET JRF paper 2 के प्रैक्टिस सेट 21 में। दोस्तों, इससे पहले कि हमने प्रैक्टिस सेट देख लिए थे, अगर आपने उन्हें नहीं देखा है, मिस कर दिया है, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और चैनल के प्लेलिस्ट में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप इससे पहले के जो प्रैक्टिस सेट हैं उन्हें देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप hindivyakaran या हिंदी साहित्य पर आधारित मास्टर वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन्हें देख सकते हैं। और इसके अलावा UGC NET JRF SET के लिए hindi PAPER 2 की कंप्लीट क्लासेस भी है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। आज का पहला प्रश्न है, कबीर परिचयी के लेखक कौन है? ऑप्शन है आ रैदास, बा अनंत दास, सा धन्ना या फिर ऑप्शन दा पीपा। तो दोस्तों, इसका जवाब आपको देना है, तो कमेंट बॉक्स में जाकर अपना जवाब कमेंट कर दीजिए। सही उत्तर है ऑप्शन बा अनंत दास। प्रश्न है, रज्जब ने दादू की रचनाओं का संपादन किस नाम से किया? ऑप्शन आ हरणे बानी, ऑप्शन बा सोहिला, ऑप्शन सा अंगवधु या फिर ऑप्शन दा जपूजी। क्या होगा? सही उत्तर है ऑप्शन सा अंगवधु। अगला प्रश्न है, कबीर विरचित दुल्हनी गावहूं मंगलाचार, हम घर आएहु राजा राम भरतार जैसे पद किस श्रेणी में रखे जा सकते हैं? नीचे ऑप्शन है आ श्रृंगार रस, ऑप्शन बा लोकाचार संबंधी ज्ञान, ऑप्शन सा परंपरा पोषक या फिर ऑप्शन दा भावात्मक रहस्यवाद। तो किसमें रखे जा सकते हैं? ऑप्शन दा भावात्मक रहस्यवाद में। प्रश्न है, कबीर की समस्त रचनाओं का संपादन किस ग्रंथ में हुआ है? ऑप्शन के तौर पे आ कबीर वाणी में, ऑप्शन बा साखी में, ऑप्शन सा सबद में या फिर ऑप्शन दा बीजक में। किसमें है? ऑप्शन दा बीजक में है। अगला प्रश्न है, ज्ञान समुद्र के रचनाकार का नाम बताइए। ज्ञान समुद्र का रचनाकार कौन है? ऑप्शन आ हरिदास निरंजनी, ऑप्शन बा गुरु नानक, ऑप्शन सा सुंदरदास या फिर ऑप्शन दा पीपा। कौन है?
ऑप्शन सा सुंदर दास। अगला प्रश्न है, इनमें से दादू दयाल का शिष्य कौन सा कवि है? ऑप्शन है आ कबीर, बा नानक, सा हरिदास या फिर ऑप्शन दा सुंदर दास। कौन सा कवि है जो दादू का शिष्य है? उत्तर है ऑप्शन दा सुंदर दास। अगला प्रश्न है, कबीर काव्य में उपलब्ध प्रेम तत्व किसकी देन है? ऑप्शन आ वैष्णव संप्रदाय की, ऑप्शन बा नाथ संप्रदाय की, ऑप्शन सा सूफी संप्रदाय या फिर ऑप्शन दा रामावत संप्रदाय। कौन से संप्रदाय की है? ऑप्शन सा सूफी संप्रदाय। अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने निर्गुण मार्ग का निर्दिष्ट प्रवर्तक किसे माना है? ऑप्शन है आ रामानंद को, ऑप्शन बा नामदेव को, ऑप्शन सा कबीर को या फिर दा ज्ञानदेव को। किसे माना है? ऑप्शन सा कबीर को माना है। प्रश्न है, कबीर काव्य में उपलब्ध अहिंसा का तत्व किस संप्रदाय की देन है? ऑप्शन के तौर पे आ वैष्णव संप्रदाय, बा बौद्ध संप्रदाय, सा जैन संप्रदाय या फिर ऑप्शन दा नाथ संप्रदाय। सही उत्तर है ऑप्शन आ वैष्णव संप्रदाय। प्रश्न है, कबीर में उपलब्ध ज्ञान मार्ग की बातें आचार्य शुक्ल के अनुसार कहां से ली गई हैं? आचार्य शुक्ल के अनुसार ऑप्शन आ हिंदू शास्त्रों से, ऑप्शन बा बौद्ध धर्म से, ऑप्शन सा सिद्धों की वाणी से या फिर ऑप्शन दा नाथ पंथ से। किससे ली गई है? ऑप्शन आ हिंदू शास्त्रों से। अगला प्रश्न है, सिद्धांत पंचमात्रा ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? ऑप्शन आ रामानंद, ऑप्शन बा वल्लभाचार्य, ऑप्शन सा नंददास या फिर ऑप्शन दा राघवानंद। तो बताएं कौन थे? ऑप्शन दा राघवानंद। प्रश्न है, सुंदर ग्रंथावली का संकलन किसने किया है? ऑप्शन आ बाबू श्याम सुंदरदास, ऑप्शन बा पीताम्बर दत्त बड़दवाल, ऑप्शन सा पुरोहित हरिनारायण शर्मा या फिर ऑप्शन दा गोविंद रजनीश। किसने किया है?
ऑप्शन सा पुरोहित हरिनारायण शर्मा ने। अगला प्रश्न है, समाधि जोग ग्रंथ किस संत कवि की रचना है? ऑप्शन आ रैदास, बा हरिदास निरंजनी, सा मलूक दास या फिर ऑप्शन दा दादू। तो बताएं किस संत कवि की रचना है? ऑप्शन बा हरिदास निरंजनी की रचना है। अगला प्रश्न है, राघवानंद जी किस प्रमुख व्यक्ति के गुरु थे? नीचे ऑप्शन है आ कबीर के, बा रामानंद के, सा सूरदास के या फिर ऑप्शन दा मध्वाचार्य के। किसके गुरु थे? ऑप्शन बा रामानंद जी के गुरु थे। प्रश्न है, इनमें से कौन सी प्रवृत्ति संत काव्य की नहीं है? ऑप्शन है आ गुरु की महत्ता, ऑप्शन बा रहस्यवादी भावना, ऑप्शन सा बाह्य आडंबरों का खंडन या फिर ऑप्शन दा वर्ण व्यवस्था का समर्थन। कौन सी प्रवृत्ति है जो नहीं है? सही उत्तर है दा वर्ण व्यवस्था का समर्थन। अगला प्रश्न है, द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य का क्या नाम है? ऑप्शन आ रामानुजाचार्य, ऑप्शन बा निम्बार्काचार्य, ऑप्शन सा वल्लभाचार्य या फिर ऑप्शन दा मध्वाचार्य। तो कौन है द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक? सही उत्तर है ऑप्शन बा निम्बार्काचार्य। प्रश्न है, संत कवियों के दार्शनिक सिद्धांतों का मूल आधार क्या है? ऑप्शन आ शुद्धाद्वैत, ऑप्शन बा अद्वैत वेदांत, ऑप्शन सा नाथ पंथ या फिर ऑप्शन दा बौद्ध संप्रदाय। तो बताएं कौन सा सही उत्तर है? ऑप्शन बा अद्वैत वेदांत। प्रश्न है, बीजक में किस कवि की रचनाएं संकलित हैं? इससे पहले भी इसी तरह का प्रश्न पूछा गया था, पर प्रश्न पूछने का तरीका अलग है। ऑप्शन है आ सूरदास, बा मलूकदास, सा कबीरदास या फिर दा रामानंद। तो बताएं। सही उत्तर है ऑप्शन सा कबीरदास की। अगला प्रश्न है, कबीर काव्य में उपलब्ध कुंडलिनी योग के शब्द किसके प्रभाव से गृहीत हैं? कुंडलिनी योग के शब्द किसके प्रभाव से गृहीत हैं? ऑप्शन है आ सिद्ध संप्रदाय, बा नाथ पंथ, सा बौद्ध धर्म या फिर ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। बताएं कौन सा सही ऑप्शन है?
ऑप्शन बा नाथ पंथ। अगला प्रश्न है, आलवार भक्तों के पद किस भाषा में हैं? ऑप्शन आ बांग्ला, बा तमिल, सा हिंदी या फिर ऑप्शन दा उर्दू। तो किस भाषा में है आलवार भक्तों के पद? सही उत्तर है ऑप्शन बा तमिल भाषा में। तो दोस्तों यह थे आज के प्रश्न। अगली वीडियो में कुछ और प्रश्न लेकर आते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, अपने सुझाव अपने उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगले वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ मिलते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।